Animal tissue हम लोगों को आज का चैप्टर में आज का जो है ना सेशन में पढ़ना था, आज के सेशन में ये animal tissue जानना था। और animal tissue हमेशा ध्यान रखना है कि ये मल्टी सेलुलर एनिमल्स में पाया जाता है। जो भी मल्टी सेलुलर हैं ऑर्गेनिज्म एनिमल्स के रूप में, उनमें टिश्यू पाया जाता है, animal tissue. और ये जो animal tissue होता है उसमें दो रचनाएं पाई जाती है मुख्य रूप से, एक सेल होता है, दूसरा मैट्रिक्स होता है। सेल जो होता है वो कुछ पदार्थ का स्राव करता है, सिक्रीशन देता है और उन्हें ही मैट्रिक्स कहते हैं। और ये दोनों एक साथ animal tissue कहलाते हैं। अधिकांश animal tissue जो होते हैं उनके चारों तरफ फ्लूइडी मटेरियल भरा होता है, चारों तरफ, बीच में तो मैट्रिक्स हो गया, चारों तरफ जो है ना वो फ्लूइडी मटेरियल होता है और उस मटेरियल को हम लोग tissue fluid कहते हैं। लेकिन अगर animal tissue केवल पूछा जाए कि होता किस चीज का बना हुआ है तो केवल दो ही बात बताओगे आप, सेल्स और मैट्रिक्स। अब हम लोग बात करते हैं क्लासिफिकेशन या types of animal tissue. Nervous tissue, तीसरा है मस्कुलर tissue, connective tissue. इस प्रकार से कुल चार जो है ना वो आपके animal tissue होते हैं। अब चारों animal tissue कैसे होते हैं, क्या काम करते हैं, इस पर हम बात करें अगर तो इस पे देख लेते हैं थोड़ा सा क्या क्या मैटर है। हाँ, animal tissue का क्लासिफिकेशन जो हम लोग कर रहे थे उसको यहाँ पर थोड़ा सा हम एक रफ आइडिया के रूप में देख लेते हैं। Animal tissue जो था वो दो प्रकार का बना हुआ था रचनाओं का, एक सेल्स का और एक मैट्रिक्स का। अब उसको अगर हम क्लासिफाई करें तो चार कैरेक्टर कैटेगरी में इसको हम लोग बांट सकते हैं। पहला था एपिथेलियल tissue. एपिथेलियल tissue में भी हम लोगों को चार टिश्यू मुख्यतः पढ़ना है, squamous epithelium, cuboidal epithelium, columnar epithelium और सिलिएटेड एपिथेलियम। इसके साथ साथ एक और टिश्यू है जो इसके साथ हमको जान लेना होगा यहाँ पर, और उसका नाम है ग्लैंडुलर tissue. तो ये चार जो है प्रमुख है, इन्हीं का मॉडिफिकेशन है। कॉल्यूमनर और क्यूबॉइडल का मॉडिफिकेशन है आपका ग्लैंडुलर एपिथेलियम, सिलिएटेड एपिथेलियम के जैसा ही वो भी एक मॉडिफिकेशन है, उसको थोड़ा अलग से पढ़ लेंगे। तो ये चार हम लोग पढ़ेंगे मुख्यतः एपिथेलियल tissue में, और एक और कौन, ग्लैंडुलर, मतलब पांच पढ़ लेंगे एपिथेलियल tissue में। दूसरा है कनेक्टिव tissue. कनेक्टिव tissue जो है ना उसमें हमको मुख्यतः चार प्रकार के टिश्यू यहाँ भी पढ़ना है। एक एरियोलर tissue.
दूसरा है एडिपोज tissue, तीसरा है स्केलेटन tissue और चौथा है फ्लूइड कनेक्टिव tissue या फ्लूइड tissue. इन चारों को पढ़ेंगे इनमें कनेक्टिव tissue में। और नेक्स्ट है मस्कुलर tissue. मस्कुलर tissue जो है इसमें हमको तीन टाइप का मस्कुलर tissue या मसल्स पढ़ना है। एक स्ट्रिएटेड है, एक अनस्ट्राइप या अनस्ट्रिएटेड और तीसरा है कार्डियक। इसमें तीन टाइप का मस्कुलर tissue में पढ़ना होगा। और नर्वस tissue जो है उसमें हमको एक टाइप का पढ़ना है और नर्वस tissue जो है उसको हम यहाँ पर आ, देखेंगे सबसे लास्ट में। तो अभी हम इपिथेलियल tissue का शुरुआत अगर करें तो इपिथेलियल tissue है क्या, उसको सबसे पहले हम बात यहाँ पर अगर करें तो सबसे पहले चारों tissue को एक साथ समझ लेते हैं। चारों को हम ऐसे समझ सकते हैं, पहले एपिथेलियल tissue को देखो, सबसे जो बाहरी लेयर हो, ईपी मतलब बाहर, अपॉन ऊपर, तो किसी भी किसी भी रचना में किसी भी लेयर पर जो सबसे बाहरी लेयर होता है उसको बोलते हैं इपिथेलियल लेयर। कुछ हद तक इपिथेलियल लेयर जो होता है वो आपके घर में जो प्लास्टर होता है, ईंट के दीवार जो बनाते हैं हम लोग, और उसके ऊपर में क्या करते हैं, सीमेंट का एक लेयर चढ़ाते हैं प्लास्टर जैसा, वही स्थिति होता है इपिथेलियल tissue का या इपिथेलियल का पोजीशन होता है। कोई भी ऑर्गन ले लो, आपका बॉडी ले लो, उसमें सबसे बाहर जो होगा उसको इपिथेलियल बोलेंगे या इपिथेलियल लेयर बोलेंगे। तो स्किन जो है वो आपका एपिथेलियल लेयर है, सबसे बाहर है, पूरे बॉडी को रखे हुए ढक के। या अंदर से देख लो आप, अंदर में कोई ऑर्गन है, आप माउथ में अंदर घुसो तो इसको बोलते हैं हम, ये जो है ना माउथ कैविटी बोलते हैं या बकल कैविटी बोलते हैं, जिसमें आपका जीभ, दांत सब होता है। इसमें अंदर में सबसे बाहर जो, अंदर में सबसे बाहर का जो लेयर होगा, मतलब सबसे अंदर का जो लेयर हमारा ये चीक रीजन में है, उसको भी हम क्या बोलेंगे, एपिथेलियम बोलेंगे। तो एपिथेलियम क्या होता है, किसी भी रचना में, किसी भी अंग में, इवन बॉडी में सबसे बाहर या सबसे अंदर का लेयर होता है। उस प्रकार से, जिस प्रकार से मकान का सबसे बाहरी परत या सबसे अंदर का परत को प्लास्टर करते हैं, उसी प्रकार किसी ऑर्गन या बॉडी के सबसे बाहरी परत को हम क्या कहते हैं, एपिथेलियल tissue कहते हैं या एपिथेलियल लेयर कहते हैं। अगला है कनेक्टिव। कनेक्टिव जो है ना, उसको देख लो, जैसा कि नाम है कनेक्टिव, जोड़ने वाला, कनेक्ट करने वाला, तो ये क्या करता है, कनेक्ट करता है।
तो हम फंक्शन तो एपिथेलियल का अभी आपको बताया नहीं, केवल पोजीशन बताए। अब जरा सोचो, सबसे बाहर में है एपिथेलियल लेयर या सबसे अंदर में है? और उसके अंदर में कनेक्टिव हो सकता है, कनेक्ट कर रहा था, जोड़ रहा था। तो एपिथेलियल लेयर जो सबसे बाहर में है उसका काम क्या होगा? आपके बॉर्डर पर सेना है, बीएसएफ है, उसका काम क्या होता है? तो कोई भी बोलेगा सुरक्षा करना, सबसे बाहर है तो सुरक्षा देगा। आप कपड़ा पहनते हो, कपड़ा क्या करता है? सुरक्षा देता है हमको, पानी से, मौसम में होने वाले परिवर्तनों से, और जो जीव जंतु है उनसे, या घर्षण जो हो जाता है, आप चल रहे हो, रगड़ा गया बॉडी, घिस गया, उस सबसे आपके बॉडी को क्या करता है? सुरक्षा देता है। तो जो कपड़ा आपका काम करता है सुरक्षा देने का, प्रोटेक्शन देने का, वो पहला काम है एपिथेलियल टिश्यू का, जो कि animal tissue है। तो animal tissue का पहला फर्स्ट काम क्या हो जाएगा? प्रोटेक्शन। या तो ये कवरिंग करता है या लाइनिंग करता है, है ना, एज कवरिंग और लाइनिंग। तो अंदर से भी ये प्रोटेक्शन देता है और बाहर से भी प्रोटेक्शन देता है। आपके मन में है कि ये कवरिंग और लाइनिंग का क्या मतलब है? जैसे कोई ये रचना है, कोई ऑर्गन है, स्ट्रक्चर है, अब सबसे अंदर में ऐसे रहे कोई लेयर, तो उसको कहते हैं लाइनिंग लेयर। ये कैविटी है, अंदर में जो है ना वो खाली जगह है, कैविटी है, तो उसमें जो अंदर का सबसे परत होगा इसको कहते हैं लाइनिंग परत, लाइनिंग लेयर। और इसमें अगर बाहर से कोई लेयर रहता ना, सरफेस पर एटमॉस्फेयर, बाहरी एटमॉस्फेयर या एनवायरनमेंट के तरफ कोई लेयर ऐसे रहता, तो इसको भी क-, इसको भी कहेंगे हम एपिथेलियम ही, अगर animal tissue है तो। लेकिन ये कहलाएगा कवरिंग, कवरिंग। ये कवरिंग और लाइनिंग लेयर दोनों के दोनों जो है ना एपिथेलियम होते हैं, एपिथेलियम होते हैं आपके शरीर में या आपके शरीर के अंगों में। काम इसका क्या हो गया? सबसे पहला प्रोटेक्शन, सुरक्षा, सबसे प्रमुख काम। दूसरा सिक्रीशन हो सकता है, जैसे आपके स्किन पर से पसीना आता है, तो ये जो पसीना आता है कहाँ से आता है? स्किन के, इसके स्किन के सेल से निकलता है, त्वचा के सेल से निकलता है।
उसके, उसमें ग्लैंड्स होते हैं जो स्राव देते हैं अपना। ये भी आपका काम जो है वो है एपिथेलियम का। तो दूसरा काम है सिक्रीशन देना और तीसरा है फिल्ट्रेशन। आपके किडनी वगैरह में जो यूरिन का फिल्ट्रेशन होता है या एक्सचेंज ऑफ मटेरियल्स होता है आपके आ, कई जगहों पर, जैसे कि इंटेस्टाइन में, गट में, या फिर आपके जो है ना किडनी में भी वो मदद करता है एक्सचेंज में मटेरियल्स का, या आपके फेफड़ा में जो O two C O two का एक्सचेंज होता है उसमें मदद करता है कौन? एपिथेलियम tissue. तो एपिथेलियम tissue का तीन काम सबसे इंपॉर्टेंट है, उसको दिमाग में रखना है। सबसे पहले दिमाग में ये रखना है कि एपिथेलियम है क्या। एपिथेलियम मतलब सबसे बाहरी परत, चाहे अंदर से चाहे बाहर से, है ना। किसी भी ऑर्गन में, किसी भी बॉडी में, किसी भी रचना में अगर वो एनिमल का है तब। हम्म ऐसे प्लांट में भी सबसे बाहरी परत को हम एपिथेलियम ही कहते हैं। तो जो भी कवरिंग लेयर हो या लाइनिंग लेयर हो, कवरिंग मतलब बाहर का लेयर, लाइनिंग मतलब अंदर का लेयर, कवरिंग लेयर हो या लाइनिंग लेयर हो, उसको हमेशा हम लोग क्या कहते हैं? उसको हमेशा हम एपिथेलियम ही कहते हैं। और इसका काम था पहला फंक्शन में, पहला अगर बात करें तो प्रोटेक्शन, दूसरा बात अगर करेंगे तो सिक्रीशन, और तीसरा जो होगा इसका फंक्शन एक्सचेंज ऑफ मटेरियल्स, या उसी में हम ये भी कह सकते हैं फिल्ट्रेशन। ये तीन प्रमुख काम हैं। हम कैरेक्टरिस्टिक लिखवा देंगे इसका, कैसे इसको पहचानेंगे, कैसे इसका क्या क्या काम है वो अलग से लिख देंगे, लेकिन अभी समझ लेते हैं। अगला है कनेक्टिव tissue. कनेक्टिव tissue जैसा कि नाम है, कनेक्ट करता है, ये जोड़ता है, दो ऑर्गन्स को जोड़ेगा, जो दो अलग-अलग जो टिश्यू है हमारे बॉडी के उसको जोड़ेगा। इसका काम ही हो गया जोड़ने वाला। मतलब कुछ हद तक अगर आपसे कोई बोले कि कनेक्टिव tissue क्या है तो आप बोल सकते हो नट बोल्टू होता है उस तरह से जैसे मशीनों में नट बोल्टू होता है। मशीन है, उसमें देखिए कुछ पेच होता है कसने वाला, या आपके घर में दरवाजा खिड़की होगा उसमें देखिएगा उसमें हम लोग स्क्रू कसते हैं, तो स्क्रू वाला ये काम करता है, कनेक्ट करने वाला, जोड़ने वाला, पकड़ के आपस में रखने वाला, है ना। तो कनेक्टिव tissue का काम क्या हो गया? जोड़ने वाला।
अब ये कहाँ होगा भाई? कोई पूछेगा कि कहाँ होगा? जैसे एपिथेलियल tissue कहाँ था? सतह पर था, सबसे बाहरी परत के रूप में, या तो अंदर से या बाहर से। तो कनेक्टिव tissue कहाँ होता है? तो जोड़ने वाला है तो जोड़ने वाला हमेशा कहाँ होगा? बीच में। जैसे हमको दो पेज को जोड़ना है तो जोड़ने वाला पदार्थ कहाँ डालेंगे? बीच में बाहर डाल देंगे? बीच में डालेंगे दोनों के। तो दो अलग अलग ऑर्गेन्स या दो अलग अलग प्रकार के जो animal tissue हैं, उनके बीच में ये पाया जाता है कौन? कनेक्टिव tissue. इसका काम क्या हो गया? डिफरेंट टिश्यूज को आपस में जोड़ना, डिफरेंट टिश्यूज के सेल्स को आपस में जोड़ना, और तो और ऑर्गन्स को आपस में मिलाकर बॉडी का निर्माण करना। अगर कनेक्टिव tissue नहीं होता, इसका काम अगर समझना है तो क्या करता है देखिए जरा सा। अगर कनेक्टिव tissue नहीं होता तो आपके डिफरेंट जो tissue थे, epithelial tissue, muscular tissue, nervous tissue, सब बिखर जाते हैं ऐसे। आप ऐसे समझ लो, ईंटों को एक के ऊपर एक सजा दो, रख दो, तो फिर क्या करो, अगर आंधी आया या भूकंप आया या कुछ भी आया तो इतना सब के सब ऐसे बिखर जाते हैं। पूरा का पूरा ईंट का जो दीवार था वो बिखर जाता है, लेकिन उसको आपस में जोड़ दो, कनेक्टिव कर दो, कौन चीज से? सीमेंट से, मिट्टी से या कुछ और मटेरियल से आपस में जोड़ दो उसको, चिपका दो उसको, फिर क्या होता है, वो आपका मकान कई मंजिल का हो जाता है और काफी ऊंचा तक जा सकता है। जस्ट यही काम आप में कनेक्टिव tissue डिफरेंट टिश्यूज को आपस में जोड़कर ऑर्गन्स का निर्माण करता है। ऑर्गन्स बनते ही नहीं। सोचो अगर कनेक्टिव tissue नहीं होता तो किडनी नजर नहीं आता, उसके सब अवयव एक दूसरे से अलग अलग हो जाते, पार्ट पुर्जा अलग अलग। अगर कनेक्टिव tissue नहीं होता तो ठीक है, ऑर्गन भी अगर किसी तरह से आपका बन गया होता, किडनी होता, ये ऐसे लीवर होता, वो सब के सब एक साथ नहीं मिलता और एक बॉडी के रूप में आप खड़े नहीं होते, बल्कि बिखर जाते ऐसे। तो आपको एक बॉडी के रूप में पूरे शरीर को एक, एक क्या बोलते हैं, यूनिट के रूप में, इकाई के रूप में अगर बना के कोई रखता है तो वो कौन है? कनेक्टिव tissue है। कनेक्टिव tissue नहीं रहता तो आंख उधर निकल के फेंकाल रहता, नाक उधर रहता, दांत कहीं और रहता है ना। खाते क्या, आम खाते, आम खाने में दांत बाहर। आज अगर दांत आपके मुंह में जुड़ा हुआ है मसूड़ा के साथ तो किसके कारण? कनेक्टिव tissue के कारण। नहीं तो कितना भी मजबूत दांत होता और भुट्टा डालते तो मालूम होता कि दांत बाहर, या दांतों चल गया भुट्टा के साथ पेट में अंदर।
तो कनेक्टिव tissue क्या कर रहा है? डिफरेंट स्ट्रक्चर्स को आपस में हमारे बॉडी में जोड़ रहा है। सोचो अभी कोरोना काल में हम लोग कान का कितना उपयोग कर रहे हैं, मास्क लगाते हैं, खैर हम तो चश्मा भी लगाते हैं, इसी पर रखते हैं। अगर नहीं होता कनेक्टिव tissue तो क्या होता? कान पकड़िए इसे अलग, फिर बार बार इसको साटना पड़ता है गोंद लगा के। ये कनेक्टिव tissue के कारण ही ये जो कान है आपका, ईयर लोब जिसको बोलते हैं हम, पिन्ना बोलते हैं जिसको, ये आपके बॉडी के साथ जुड़ा हुआ है। कनेक्टिव tissue नहीं होता तो क्या होता? उंगली से कोई से पकड़ के खींचिए, सब उंगली बाहर है इससे, सब एक दूसरा से अलग। सोचिए ये सारी की सारी उंगलियों का जो हड्डियां हैं या शरीर के जो हड्डियां हैं सब आपस में जुड़ी हुई है, किसके कारण? कनेक्टिव tissue के कारण। मांस ऐसे खींचते पूरा मांस जो है ना वो खींचा जाता। कनेक्टिव tissue को आपस में जोड़ के रखे हुए, बॉडी के साथ बना के रखे हुए। कनेक्टिव tissue नहीं होता तो क्या होता? जब मन तब माथा इसे उठा के रख दीजिए, फिर माथा लगा लीजिए। रात में सोते थे जैसे चश्मा निकाल के सोते हैं ना, वैसे आंख निकाल के सोना पड़ता, नहीं तो रात में आंख जो है ना वो गिर जाता और पलटी मारे में आंखें पर सो जाते, आंख फूट जाता। आपका पूरा का पूरा बॉडी का पार्ट जो है ना वो जहां के तहां हो जाता। मालूम होता खाना खाए और ये जो आपका यहाँ पर स्टोमक होता है बायां साइड में, ऊपर में जस्ट फेफड़ा के नीचे, वो क्या होता है? ससर के नीचे। सोचो दौड़ते तो क्या होता, किडनी पूरा आपस में टकरा रहा है, सब किडनी टकरा टकरा के फूट जाता। लीवर जो है ना कभी दाया जाता कभी बाया जाता, वो सब एक जगह पर बना रहता है। किसके कारण? कनेक्टिव tissue के कारण। तो कनेक्टिव tissue क्या किया, पहला काम क्या किया, डिफरेंट टिश्यूज को, सेल्स को या ऑर्गन्स को एक साथ जोड़कर एक यूनिट के रूप में बदलता है या बना के रखता है। ये हो गया कनेक्टिव tissue का काम, पहला काम। दूसरा काम क्या है, ये ऑर्गन्स के बीच में पाया जाता है, tissue के बीच में पाया जाता है, तो उनको आपस में टकराने से रोकता है। जैसा कि थर्मोकॉल हम लगा के रखते हैं, सामान आपके यहाँ आया होगा पैकिंग, अब तो कोरोना काल में तो जो है ना ऑनलाइन खरीदारी बढ़ गया कुछ, तो पहुंचाने आता है, देखिएगा उसमें क्या होता है, थर्मोकॉल वगैरह भरा रहता है, या फ्रिज कूलर वगैरह मंगाते होंगे या कोई भी सामान, तो देखिएगा चारों तरफ से उसमें पैकिंग होता है। वो क्या करता है, वो जो व्हाइट जैसा होता है ना, जिसको थर्मोकॉल या हेक्सा क्या क्या लोग बोलते हैं उसको, वो क्या करता है, वो क्यों डाला जाता है अंडों के बीच में? देखिएगा वो जो है ना अंडा जो है ना वो बीच बीच में ऐसा रखा होता है केज में, और वो, वो कुछ होता है किसके जैसा, कूट जैसा होता है, कागज का बना होता है। वो क्या करता है, वो अंडों को आपस में टकराने से रोकता है, उनको पैकिंग करता है। तो इसको हम पैकिंग tissue भी बोलेंगे। ये क्या करेगा? कनेक्ट करेगा और क्या करेगा? पैकिंग करेगा, आपस में टकराने से रोकेगा। नहीं तो मालूम होता दौड़ते और क्या होता, दांत दोनों आपस में टकरा के और पूरा चून हो, दिक्कत हो जाता। सोचो जरा, दौड़ते तो कितना प्रॉब्लम होता, अगर कनेक्टिव tissue नहीं होता तो पैर उठबे नहीं करता, पैर कवर के बाहर। देखते हैं, अगर आप गाड़ी चलाते होंगे, अगर आप कोई भी मशीन चलाते होंगे, तो सबसे पहले हम लोग क्या चेक करते हैं कि सब कसल नट बोल्टू ठीक है ना। और ये नट बोल्टू है, कनेक्ट कर रहा है आपका कनेक्टिव tissue, बहुत महत्वपूर्ण, पैकिंग करता है। हाँ, ये दो इसके प्रमुख काम है, कनेक्शन और पैकिंग। अगर ये नहीं रहता तो आपका में कनेक्शन ठीक नहीं होता, सब ऑर्गन्स बिखर जाते, सब tissue एक दूसरे से बिखरे हुए होते, आप, आप नजर नहीं आते, बल्कि नजर ही नहीं आते। और दूसरा क्या करता है? पैकिंग। हाँ, ऑर्गन्स को आपस में टकराने से रोकता है। आपका आई जो है ना, नहीं तो अगर नहीं रहता ना तो ढक हो जाता है, आई, आई बॉल में ऐसे ऐसे करते रहता अंदर, सॉरी आई बॉल जो है ना, आई, आई के अंदर ऐसे ऐसे होते रहता, उछलते रहता, वो सबको पैक करके रखता है। हाँ, किडनी को एक जगह पर पैक किए हुए है, लीवर को पैक किए हुए है, आपके इंटेस्टाइन को इधर से उधर होने नहीं दे रहा है, सबको पैक किए हुए है, उसके स्थान पर बनाए रखता है। तो ये दोनों का काम हो गया। तीसरा है मस्कुलर tissue. मस्कुलर tissue भी बहुत महत्वपूर्ण है। अगर आज एनिमल्स जो है ना मूव कर पाता है, आप हमको देख रहे होंगे हम इधर से उधर स्क्रीन पर आ जा रहे हैं, तो किसके कारण? मस्कुलर tissue के कारण। केवल प्लांट में बेचारा में मस्कुलर tissue नहीं है सो चल नहीं पाता है, नहीं तो प्लांट भी क्या होता है, आपके पीछे पीछे चल देता। आम का पेड़ गाँव में लगाए और शहर में चले गए रहने के लिए, आम के पेड़ को बोलते चल भैया पीछे पीछे वहीं रहना, है ना। ये संभव नहीं है क्योंकि उसमें मस्कुलर tissue नहीं है। तो मस्कुलर tissue क्या करता है, आप में मूवमेंट देता है, मस्कुलर मूवमेंट। जो भी एनिमल में मूवमेंट होता है वो किसके कारण होता है? मसल्स के कारण होता है, मस्कुलर tissue के कारण होता है। आप सुनते होंगे हमारा हार्ट क्या करता है, पंप करता है, तो वो सिकुड़ता है और फैलता है, कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होता है, कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होता है। ये जो कॉन्ट्रैक्शन है, रिलैक्सेशन है हार्ट का, वो किसके कारण है? मसल्स के कारण। अगर नहीं होता तो हार्ट ऐसे बंद ऐसे रहता पड़ा।
सोचो, अगर मसल नहीं होता तो हम बोल नहीं पाते। अभी आप देख रहे होंगे हमारा जो है ना जबड़ा ऊपर नीचे ऊपर नीचे हो रहा है, हम बोल पा रहे हैं, जीभ आगे पीछे हो रहा है तो हम बोल पा रहे हैं। और तो और फेफड़े से हवा बाहर आ रही है जो आवाज के रूप में बदल जा रही है। ये सारे के सारे प्रोसेस इसलिए हो रहा है कि हमारे शरीर के विभिन्न अंग, हमारे शरीर के विभिन्न हिस्से हिल डोल पा रहे हैं या चल पा रहे हैं। और ये किसके कारण होता है? मसल्स के कारण होता है। नहीं तो क्या होता, बढ़िया माइक लगाए हुए होते, सामने बढ़िया जो है ना वो क्या बोलते, कैमरा लगा हुआ होता, लेकिन बोल नहीं पाते, डोल नहीं पाते, हिल नहीं पाते, डोल नहीं पाते। आप सोच लो, आपके अंग जो है ना वो काम नहीं कर पाते, बहुत समस्या होता। हम तो कई बार एग्जाम्पल लेते हैं भोजन का, क्योंकि खाने का बच्चों का जो है ना शौक ज्यादा होता है, खास करके रसगुल्ला। हम्म, सोचो अगर नहीं होता तो क्या होता, सामने रसगुल्ला पड़ल रहता, उठा नहीं पाते क्योंकि मसल कॉन्ट्रैक्शन नहीं होता। हाँ, तो सोचो इसमें क्या लगाना पड़ता, मशीन वाला खींचने वाला रस्सी से खींचे पड़ता है या कुछ करे पड़ता। अभी रसगुल्ला को पकड़ता है किसके मदद से, मसल्स के मदद से। उठाता है किसके मदद से, मसल्स के मदद से। मुंह में डालता है किसके मदद से, मसल्स के मदद से। और डाल भी देता है तो मुंह उसको चबाता है किसके मदद से, मसल्स के मदद से। और अगर मसल्स न रहे तो निगल नहीं पाते, निगल नहीं पाते, कितना समस्या होता सोचते हो। मान ली कहते कि सर ठीक है रसगुल्ला चूर के ही पहले ही से तैयार करवाते, वैसे गोल गोल नहीं करते, मुंह में डायरेक्ट डालते कि निगल लेंगे, तो निगल नहीं पाते। फिर समय समय पर पानी डाल के उसको झोंका मारना पड़ता है, जैसे नाली में पानी मारना पड़ता है कि सब दह जाए कचरा। हाँ, बेसिन में क्या करते, मुंह हाथ धोते तो फिर धोना पड़ता है उसको हटाने के लिए पानी डाल के। उसी तरह से खाना खाते तो उसको पानी मारते जाते तब अंदर जाता, और वही नहीं होता जहां तहां अटका हुआ रहता, फिर उसको डंडा से हुरना पड़ता। सोचो कितना समस्या होता, कितना समस्या होता कि सामने जो है ना वो क्या होते बोलते हैं, बहुत बढ़िया सिनेमा चलता होता, हम लोग देख नहीं पाते, ताली नहीं बजा पाते। तो आपके शरीर में जो भी मूवमेंट होता है, जो भी मूवमेंट किसी ऑर्गन का, किसी भाग का, किसी मतलब आ, क्या बोलते हैं, पूरे के पूरे ऑर्गन सिस्टम का, या तो आपके पूरे बॉडी का जो मूवमेंट है वो किसके कारण है, मस्कुलर मूवमेंट कहलाता है। और वह है किसके कारण, मस्कुलर tissue के कारण। तीसरा है नर्वस tissue. ये क्या करता है, ये खबर ले जाने और लाने का काम करता है।
सोचो, अगर आपके पास खबर हमारी जा रही होगी तो किसके मदद से जा रही है? इंटरनेट के मदद से। इंटरनेट कट जाए तो क्या होगा? हम यहाँ खूब भाषण देते रहे, आपके पास पहुंचेगा ही नहीं राशन, मतलब आवाज पहुंचेगा ही नहीं पहुंचेगा, आप देख ही नहीं पाओगे फोटो। अगर देख पा रहे हो तो किसके कारण? जो खबर को ले जाने वाला है उसके कारण। और आपके बॉडी में ये काम कौन करता है? नर्वस टिश्यू करता है। हम चौपारण में हैं और लोग जो है ना दूर दूर तक पढ़ लेते हैं, मतलब सूचना पहुंच जा रही है, सूचनाएं वहां से आ जा रही है। किसके कारण? नर्वस टिश्यू के कारण आपके शरीर में होता है और बाहर में होता है। किसके कारण? वो यंत्र के कारण जो सूचनाओं को लाता ले जाता है। ये आपका नर्वस टिश्यू का काम है। नर्वस टिश्यू और पहला काम क्या हो गया? सूचनाओं को कैरी करना, है ना। क्या करता है? कैरी ऑफ सूचना, है ना। क्या लिखे खबर को, क्या लिखे? कैरी ऑफ इंफॉर्मेशन, है ना। इंफॉर्मेशन, सूचना को इंफॉर्मेशन बोलते हैं भाई। और क्या करता है? कोरिलेशन ऑफ करता है, कोरिलेशन ऑफ ऑर्गन्स या ऑर्गन सिस्टम, सिस्टम उसको कोरिलेशन भी करता है, कोरिलेट करता है, आपस में जोड़ के रखता है। सोचो अगर नर्वस सिस्टम नहीं होता तो क्या होता, क्या होता? हमको जो है ना, हमको बोलना है और उसी के अनुसार हाथ चलाना है या लिखना है, तो हम बोल पाते तो लिख नहीं पाते, क्योंकि कोऑर्डिनेशन नहीं होता आपस में। ऑर्गन, हाथ क्या हो गया, दूसरा ऑर्गन है, और मुंह दूसरा ऑर्गन है, आंख दूसरा ऑर्गन है, कान दूसरा ऑर्गन है, सबके बातों को आपस में जोड़ने वाला काम कौन करता है? नर्वस टिश्यू करता है। कोरिलेट नहीं हो पाता। हाँ, फुटबॉल खेलते तो क्या होता, सामने वाला गेंदा मारता, आंख देखता भैया फुटबॉल आ रहा है, वो जो है ना पैर को नहीं बता पाता, मसल्स को नहीं बता पाता, तो कॉन्ट्रैक्ट नहीं करता, हम हट नहीं पाते, या फिर फुटबॉल को मार नहीं पाते, फुटबॉल आपको मार गया होता। सोचो कितना समस्या होता। गाड़ी चलाते तो आंख देखता सामने गाड़ी जा रहा है और हाथ कहता कि नहीं हम ब्रेक नहीं मारेंगे।
तो आप कभी थे हो जाते, परमानेंट हाउस चले जाते, हॉस्पिटल में भर्ती रहते। तो आपके बॉडी के डिफरेंट जो ऑर्गन्स हैं, जिनको कनेक्टिव टिश्यू आपस में जोड़ के रखा है, जिनमें गतिविधियां दे रहा है मस्कुलर टिश्यू, उनके कार्यों को, उनके गतिविधियों को, एक्टिविटी को आपस में कोरिलेट करने का काम करता है नर्वस टिश्यू। तो फिर से ऊपर से एक बार देख लीजिए, एपिथेलियल टिश्यू ढक के रखता है, सुरक्षा देता है, कनेक्टिव टिश्यू आपस में जोड़ के रखता है, और मस्कुलर टिश्यू गतिविधियां देता है, उसमें गति देता है, और नर्वस टिश्यू उनके गतिविधियों को आपस में जोड़ के रखता है, सूचनाओं को एक जगह से दूसरी जगह ले जाता है। सोचो ना, देखा आंख, खबर गया कहाँ? मस्तिष्क में। अगर बीच में कनेक्टिव टिश्यू रहता तो खाली जोड़ के रखता, नर्वस टिश्यू नहीं रहता तो सूचना वहां पहुंचता ही नहीं। और तो और इसको क्या करता है, इंफॉर्मेशन को खोलता है, डिकोडिंग करता है, है ना, decoding, coding and analysis, analysis of information. सूचनाओं को सामने से जो आ रहा है ऑब्जेक्ट, वो क्या है, गधा है, कुत्ता है, बंदर है, सुअर है, गेंदा है, फुटबॉल है, कि क्रिकेट का गेंदा है, कि डस्ट है, कि एरोप्लेन है, ये आपको सोचने समझने, उसको डिकोड करने, खोलने का शक्ति कौन देता है? नर्वस टिश्यू देता है। अगर आज हम गधा बोल पा रहे हैं तो नर्वस टिश्यू का ये मेहरबानी है। अगर हम कुत्ता बोल पा रहे हैं तो नर्वस टिश्यू का मेहरबानी है। इवन याद रख पा रहे हैं तो नर्वस टिश्यू का मेहरबानी है। और अगर हिल पा रहे हैं तो मस्कुलर टिश्यू का, हार्ट हमारा पंप कर पा रहा है तो मस्कुलर टिश्यू का, भोजन पचा पा रहे हैं तो मस्कुलर टिश्यू का, और कनेक्टिव टिश्यू का आपस में जुड़कर एक आदमी बने हुए हैं। नहीं तो क्या होता, हमारा हाथ उधर घूमता रहता और ये ये हाथ उधर घूमता, वो हाथ उधर घूमता, पैर उधर घूमता, वो पूरा पार्ट पुर्जा अलगे अलगे हो जाता। इसको आपस में जोड़ के रखा है कौन? कनेक्टिव टिश्यू। और एपिथेलियल टिश्यू तो और जबरदस्त है, उनको एक साथ ढक के सुरक्षा देता है, कवरिंग देता है। तो ये चारों टिश्यू आपके दिमाग में बैठ जाना चाहिए एकदम। एपिथेलियल टिश्यू सुरक्षा देता है, कवरिंग देता है। कनेक्टिव टिश्यू क्या करता है? कनेक्ट करता है, पैकिंग करता है। मस्कुलर टिश्यू मूवमेंट देता है, मसल मस्कुलर मूवमेंट देता है। बोलिए सर ये मस्कुलर मूवमेंट क्या है सर? देखिए ये आपका पेन है, ये भी आपका इधर से उधर जा रहा है, देखो पेन इधर से उधर जा रहा है, कैसे जा रहा है? इसको झटका मार दिए तो चला गया। ये मस्कुलर मूवमेंट नहीं है, इसमें मस्कुलर मूवमेंट नहीं बोलेंगे, इसका भी, इसमें भी मूवमेंट हुआ, देखो ये साथ से इस हाथ में चला गया, ये, ये, ये मस्कुलर मूवमेंट नहीं है।
क्यों भाई? अगर मस्कुलर मूवमेंट होता तो ये खुद जो है ना छोटा बड़ा होता या खुद इधर से उधर जाता। ये किसी के द्वारा फेंका जा रहा है। तो इसमें जो एनर्जी इसको जाने के लिए है वो हम दे रहे हैं, ना कि इसमें मसल्स दे रहा है। तो मस्कुलर मूवमेंट जो होता है वो क्या होता है? खुद के द्वारा होता है। और ऐसे जो है ना बाहर के द्वारा, जैसे पत्थर पत्थर को लुगड़ा लोहड़ा दिए, वो लुंगड़ता हुआ चला जा रहा है, तो ये मस्कुलर मूवमेंट नहीं है। लेकिन आप लुंगड़ते हुए जा रहे हैं, हाथ पैर मारते हुए लुंगड़ रहे हैं, तो ये किसके कारण हो रहा है? मसल्स के कारण हो रहा है। तो मस्कुलर मूवमेंट जो होता है वो मसल्स के कारण और खबरों का, सूचनाओं का एक, एक जगह से दूसरी जगह जाना, उसका डिकोडिंग होना, कोरिलेशन होना डिफरेंट ऑर्गन्स का एक साथ, ये होता है नर्वस टिश्यू के द्वारा। तो अब हम देखते हैं, फिगर है एनिमल टिश्यू के अलग-अलग हिस्सों का। ये देखिए, ये एपिथेलियल टिश्यू है एनिमल टिश्यू में, देख रहे हैं सारे के सारे सेल्स आपस में चिपके हुए हैं, मतलब सेल्स के बीच में गैप नहीं होता है, पहला बात। दूसरा बात, सारे के सारे सेल्स के बीच में कोई गैप नहीं, नो इंटरसेलुलर स्पेस, मतलब आपस में चिपके हुए होते हैं। और तो और देख रहे होंगे आप, एक लेयर के रूप में सब सजे हुए हैं, एक लेयर या एक से ज्यादा लेयर के रूप में। दूसरा है मस्कुलर टिश्यू, देखिए सब लंबे लंबे सेल्स हैं और ये सब कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स करते हैं तो आप हिल डुल पाते हैं। ये तीसरा जो है आपका कनेक्टिव टिश्यू है जो नीचे में है, ऐसे दूसरे नंबर पर है कनेक्टिव टिश्यू। देख रहे हैं ये क्या किया है, सेल्स के बीच बीच में भरा हुआ है, ये पैकिंग करता है आपके डिफरेंट ऑर्गन्स या टिश्यू में, ये पैकिंग का काम करता है। और ये नर्वस टिश्यू देख रहे हैं तार जैसा है बिखरा हुआ, ये सूचनाओं को ले जाता है और आपको क्या करता है, सोचने समझने की क्षमता देता है, अलग-अलग अंगों को एक साथ मिलकर काम करने की क्षमता देता है। और तो और ये जो है ना कवरिंग और प्रोटेक्शन करता है टिश्यू का, ऑर्गन्स का, बॉडी का, एकदम माथा, माथा में बैठ जाना चाहिए। कवरिंग और प्रोटेक्शन हमारे में जो करेगा उसका नाम है एपिथेलियल टिश्यू। और एपिथेलियल टिश्यू भी दो भाग में बांटा, दो, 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 कई भाग में बांटा जा सकता है, दो रीजन के आधार पर। एक अपीयरेंस कैसा नजर आ रहा है उसके सेल्स, और दूसरा नंबर ऑफ लेयर्स कितना है। ठीक है, पहला बात करते हैं अपीयरेंस के आधार पर। तो एपिथेलियल टिश्यू को अगर अपीयरेंस के आधार पर बनाएंगे तो सेल्स अगर जो है वो आपका चपटा जैसा है, हाँ टाइल्स जैसे सजा हुआ है, मार्बल या टाइल्स लगाते हैं ना वैसे सजा हुआ है, तो उसको बोलते हैं स्क्यूमस। आप लोग एक पटाख, एक, एक बंदूक जैसा छोटा बच्चा लोग रखता है, अभी मेला वगैरह में खूब बिकता है वो, उसमें देखिएगा पुटपुटिया बंदूक जिसको बोलते हैं, उसमें वो क्या होता है, कागज़ जैसा है कि लगा हुआ होता है और बीच बीच में मसाला भरा होता है। हाँ उसको ठोकिए बीच में तो फूला हुआ होता है बीच बीच में और वो पट पट का आवाज़ होता है, चट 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 आवाज़ होता है और बच्चा उसको पट, वो पट पट मारता जाता है और वो आवाज़ होता चला जाता है। कुछ तक वैसा ही होता है स्क्वेमस एपिथेलियम का। बीच में ये जो देख रहे हैं ना उभार उभार सेल्स के बीच में, ये न्यूक्लियस है और न्यूक्लियस उसी तरह से यहाँ नज़र आता है जिस तरह से उसमें वो पट, वो जो पुटपुटिया बंदूक होता है उसमें जो मसाला भरा होता है बीच बीच में, वैसा कुछ नज़र आ रहा है यहाँ पर, वो उभरा उभरा जैसा। और ये, ये यहीं पर देखिएगा मसाला जो रहता है ना उसमें, यहाँ पर ठोकिए तो आवाज़ होता है, चट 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 का आवाज़ होता है और आग जैसा निकलता है। नेक्स्ट हम स्क्यूमस में हो गया क्या, एकदम पतला सा है ना, पतला सा सेल, सब मिनिमम हाइट का सेल है और सब जो है ना एक परत में सजा हुआ है। इसका न्यूक्लियस जो होता है ना वो आपका क्या होता है, वो उभरा हुआ जैसा होता है, बीच में पाया जाता है। और मिनिमम हाइट का सेल होता है। सजावट कुछ हद तक वैसे ही होता है जैसे कि टाइल्स का सजावट होता है या मार्बल का सजावट देखते हैं हम लोग, या आप फुटपाथ पर गए होंगे, दीवार वो जो आपका बन, बनता है ना अथी क्या बोलते, रोड के किनारे, अभी बरही में लगा रहा है, आप लोग देखे होंगे ईटा लगा रहा है किनारे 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 किनारे, है ना, रोड के किनारे ईटा जैसे लगाता है ना, उस तरह से इसका सजावट होता है। किसका, स्क्वेमस एपिथेलियम का। नेक्स्ट है क्यूबाइडल एपिथेलियम। देखिए इसमें सेल्स जो है ना वो आपका मॉडरेट हाइट का है, मतलब ऊंचाई कुछ है और क्यूब लाइक होता है। क्यूब मतलब लंबाई चौड़ाई मोटाई बराबर, तो इसका जो आपका सेल होगा वो क्यूबाइडल होगा। किस लाइक होगा, क्यूब जैसा, मॉडरेट हाइट का, न ज्यादा ऊंचा न ज्यादा नीचा। और इसके जो न्यूक्लियस है देख रहे हैं गोलाकार है, स्फेरिकल न्यूक्लियस है। और इसका न्यूक्लियस देख रहे होंगे आप वो कैसा है भाई, तो वो जो है ना आपका दबा हुआ जैसा है, डिस्क जैसा नजर आ रहा है, डिस्क शेप न्यूक्लियस है, देख रहे होंगे आप, डिस्क समझते होंगे आप, वो जो हम लोग कंप्यूटर वगैरह में या गाना वगैरह का जो है ना रखते हैं ना उसमें स्टोरेज करके डिस्क, वैसा उसमें था। और इसमें देख रहे हैं गोलाकार है न्यूक्लियस। ये हो गया आपका क्यूबाइडल एपिथेलियम। नेक्स्ट आ जाइए columnar epithelium. Columnar epithelium column जैसा देख रहे हैं, पिलर जैसा है सब सेल्स इसके, तो पिलर लाइक अगर सेल्स होंगे तो उसको क्या बोलेंगे, कॉल्यूमनर। कॉलम मतलब पिलर बोलते हैं ना, कॉलम मकान में कॉलम डाल रहे हैं, कॉलम मतलब पिलर डाल रहे हैं, तो कॉल्यूमनर है ना, पिलर वाला ही।
और ऊपर में अगर सिलिया पाया जाता है, देखो ये सिलिया है, बाल नुमा रचना आप लोग जानते होंगे, शायद पढ़े भी होंगे पीछे सेल्स में, कि सेल के बाहरी सतह पर बाल नुमा रचना जो पाया जाता है उसको सिलिया और फ्लैजिला कहते हैं। अगर संख्या कम हो और बड़े बड़े हो तो उनको हम लोग फ्लैजिला कहते हैं, और संख्या कम, संख्या ज्यादा हो और साइज छोटा हो तो उनको हम लोग सिलिया कहते हैं। यहाँ पर देख रहे हैं सबका साइज क्या है, छोटा है और संख्या काफी अधिक है, तो इसको बोलेंगे सिलिया। तो सिलिया अगर रहेगा तो सिलिएटेड एपिथेलियम बोल देंगे, पीछे आपको बताया था ना चार तरह का। तो अगर सिलिया है तो सिलिएटेड और नहीं है तो सिंपल कॉलमनर। तो यहाँ पर सिलिया है तो सिलिएटेड हो जाएगा। अब अगर मान ले यही सब सेल जो है ना कुछ सिक्रीशन दे रहा है, तब इसको ग्लैंडुलर बोल देंगे, ग्लैंड, ग्लैंडुलर बोल देंगे। ऐसे ग्लैंडुलर जो है ना समानता क्यूबॉइडल और ये कॉलमनर दोनों में क्या होते हैं। अब हम लोग आते हैं लेयर के आधार पर, संख्या के आधार पर। अगर आपको याद हो एपिथेलियल टिश्यू को दो भाग में बांटे थे। पहला अपीयरेंस के आधार पर, देखने में क्यूब लाइक है तो क्यूबॉइडल, कॉलम लाइक है मतलब पिलर लाइक है तो कॉलमनर, अगर सिलिया है तो सिलिएटेड, अगर सिलिया नहीं है तो नॉन सिलिएटेड है। और अगर, अगर जो है ना चपटा है, ईंट जैसा सजा हुआ है, या फिर वो क्या उसको बोलते हैं हम, टाइल्स जैसा सजा हुआ है, तो उसको बोलते हैं कौन, स्क्यूमस। ठीक है, तो ये हम लोग चार देखे। एक अगर उसमें जो है ना ग्लैंडुलर है, ग्लैंड सिक्रीशन आ रहा है तो ग्लैंडुलर बोल देंगे। अब देखिए लेयर के आधार पर, इसमें देखो तो लेयर की संख्या कितनी है, एक दो तीन चार पांच छह, छह लेयर में देखो सेल सजा हुआ है। और एक देखो इसमें, इसमें सेल की लेयर कितना है, एक केवल एक ही लेयर में है। तो अगर एक लेयर में सजा हुआ है सेल तो उसको बोलेंगे सिंपल एपिथेलियम, सिंपल एपिथेलियम। और अगर एक से ज्यादा लेयर में सजा हुआ है, देखिए एक से ज्यादा लेयर में सजा हुआ है, तो इसको बोलेंगे स्ट्रेटिफाइड या कंपाउंड एपिथेलियम। तो स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम का मतलब वैसा एपिथेलियम जिसमें सेल्स एक से ज्यादा लेयर में सजे हुए हैं। हाँ, और सिंपल में वैसा एपिथेलियम जिसमें सेल्स केवल एक ही लेयर में सजा होता है। अब हम आगे आते हैं, अगर स्क्यूमस सेल रहेगा तो सिंपल स्क्यूमस, अगर कॉलमनर रहेगा एक ही लेयर में तो सिंपल कॉलमनर, अगर क्यूबाइडल रहेगा तो सिंपल क्या क्यूबाइडल, अगर जो है ना सिलिएटेड रहेगा तो क्या हो जाएगा सिंपल कॉलमनर सिलिएटेड एपिथेलियम, या सिंपल क्यूबाइडल कॉलमनेट क्या सिलिएटेड एपिथेलियम। सिलिया रहेगा तो, इस पे सिलिया नहीं है तो केवल क्यूबाइडल बोल दिए, अगर सिलिया रहता तो सिंपल क्यूबाइडल सिलिएटेड एपिथेलियम। ठीक है, सिंपल मतलब एक लेयर में और स्ट्रेटिफाइड मतलब एक से ज्यादा लेयर में। यहाँ देखिए के लेयर में है, दो लेयर में, तो ये कैसा हो जाएगा स्ट्रेटिफाइड क्यूबाइडल एपिथेलियम। देखिए क्यूब लाइक है, है ना, सबका लंबाई चौड़ाई मोटाई बराबर, तो इसको क्या बोलेंगे? क्यूबाइडल। अब ये देखिए, ये स्क्यूमस है, है ना, सब चपटा चपटा सेल है, एक से ज्यादा लेयर में, तो उसको क्या बोल रहे हैं? Simple squamous epithelium. अगर जो है ना एक से ज्यादा आपका लेयर में नहीं है, देखिए सब सेल एक ही जगह से उठा हुआ है, और लेकिन इसमें न्यूक्लियस किसी का ऊपर है किसी का नीचे है, तो देखने में कैसा लग रहा है? मल्टी सेलुलर, है ना, मल्टी न्यूक्लिएटेड, मल्टी सेलुलर लग रहा है, ये एक से ज्यादा लेयर में सजा हुआ। इसको बोलते हैं स्यूडो स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम। देखे में लग रहा है कि एक से ज्यादा लेयर में है, देख रहे न्यूक्लियस ऊपर है नीचे है, ऊपर है नीचे है, तो लग रहा है ना कि अलग अलग लेयर में है, तो इसको क्या बोलेंगे? लेकिन है क्या अलग अलग लेयर में है क्या? नहीं, एक ही लेयर में सब है। देखिए सब सेल नीचे ही आया हुआ है, हम्म, लेकिन देखने में कैसा लग रहा है? अलग अलग लेयर में, तो इसको, इसको क्या बोलेंगे? स्यूडो स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम। स्यूडो मतलब गलत, झूठा, स्ट्रेटिफाइड मतलब एक से ज्यादा लेयर में सेल सजा हुआ है, तो उसको बोलेंगे स्यूडो स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम। अब कहाँ कहाँ कौन रहता है जी? तो देख लीजिए सिलिएटेड जो है ना कहाँ है? सिलिया वाला देखिए, ये सिलिया था ना, सिलिएटेड कहाँ कहाँ है? आपके ट्रैकिया में है ना, श्वसन नली में देखिए है, ये पाया जाता है कौन? सिलिएटेड। और सिलिएटेड कहाँ पाया जाता है जी? तो आपके नेजल ट्यूब में है ना, ऊपर में नेजल ट्यूब में पाया जाता है। तो सिलिया जो है ना वो देखिए, देख रहे हैं ये, ये बाल जैसा है, ये पूरा हिलते डुलते रहता है ऐसे ऐसे, और हिलते रहता है तो क्या करता है वो आपका वो पदार्थों को मूव कराता है या रचनाओं को मूव कराता है और हटाता है। अब सिंपल स्क्यूमस एपिथेलियम कहाँ कहाँ है जी? तो ब्लड वेसल्स का सबसे अंदर का लेयर हो गया, या आपका जो रक्त नली होता है ना, और एल्वियोलाई नाम सुने होंगे, एल्वियोलाई कहाँ होता है? फेफड़ा में। तो उसका फेफड़ा का जो अंदर का लेयर होता है ना, वो भी आपका कैसा है? सिंपल स्क्यूमस एपिथेलियम एल्वियोलाई का। हम्म, एल्वियोलाई कहाँ पाया जाता है? फेफड़ा में। तो उसका जो लेयर होता है सबसे अंदर का, क्योंकि एक ही लेयर में बना होता है वो, तो एक, एक ही लेयर है उसका, वो किसका बना होता है? सिंपल स्क्यूमस का। और ये जो ब्लड नली है ना, ब्लड वेसल्स है ना, उसका जो आपका लेयर होता है अंदर का, वो कौन है? आपका simple squamous epithelium. Simple squamous epithelium और कहाँ पाया जाता है भैया? तो माउथ के लाइनिंग में, आपका मुंह जो होता है ना, अंदर का जो परत होता है ना, अभी जो हम आपको बता रहे थे, देखिए ये जीभ है और ये अंदर का परत है, तो ये जो ये दांत हो गया और ये जो अंदर का परत है वो भी किसका बना होता है? सिंपल स्क्यूमस का। और आंत में देखिए, आंत में ओसोफेगस जो होता है ना, वो उसमें भी आपका होता है सिंपल स्क्यूमस। स्टोमक से नीचे जाइएगा ना तो क्यूबाइडल हो जाता है वो। हम्म, अब आ जाइए, ये है, सॉरी कॉलमनर होता है, क्यूबाइडल नहीं बोल रहे, कॉलमनर है ना, स्टोमक से नीचे कॉलमनर। नेक्स्ट आ जाइए, स्ट्रेटिफाइड स्क्यूमस कहाँ पाया जाता है? आपका स्किन में। स्किन जो होता है ना, उसमें कई लेयर में आपका सजा हुआ होता है। देखिए कई लेयर है सेल्स का सजा हुआ होता है एपिथेलियम में, और ये कैसा होता है? स्ट्रेटिफाइड स्क्यूमस एपिथेलियम होता है। तो ये स्ट्रेटिफाइड स्क्यूमस कहाँ होता है? आपके स्किन में। और सिंपल क्यूबाइडल आपको कहाँ बताया? तो किडनी में है। लार, लार, लार ग्रंथि जो होता है ना, उसके नली में है ना, सेलिब्री डक्ट में, नली में, लार ग्रंथि के नली में, और किडनी के ट्यूब्यूल्स में, किडनी जो होता है ना उसके ट्यूब्यूल्स में सिंपल क्यूबाइडल एपिथेलियम पाया जाता है। एपिथेलियल सेल्स जो होता है ना, होता कैसा है? हम्म तो एपिथेलियल सेल्स तो आपको बताए थे ना, वो कैसा होता है? वो आपका परतनुमा रचना के रूप में सजा होता है। अब यहाँ पर एपिथेलियल सेल्स में आइए, वो ग्लैंड के रूप में भी काम करता है। देखिए ग्लैंड के रूप में क्या हुआ है, सेल्स एपिथेलियल जो था ना, वो आपका सिक्रीशन देना शुरू कर दिया, ग्लैंडुलर एपिथेलियम कहलाएगा अभी। हाँ, तो ये कुछ आपको एपिथेलियम के बारे में बता रहे थे। अब हम इसको थोड़ा एपिथेलियम को डिस्क्राइब कर देंगे, लिख देंगे और उसके टाइप को देख लेंगे। हाँ,